Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं Yes Bank के बारे में। जैसे कि आपने आ, मेरा थंबनेल देख लिया होगा कि ये एक गुड न्यूज़ निकल कर आई है Yes Bank के बारे में। चलिए जान लेते हैं Yes Bank में क्या गुड न्यूज़ निकल कर आई है। उससे पहले हम देख लेते हैं डेली परफॉर्मेंस Yes Bank का। जैसे कि आप देख सकते हैं कि Yes Bank में जो है दस पैसे की गिरावट दर्ज हुई है, जो कि 0.62 परसेंट है। काफ़ी वॉलेटिलिटी देखने को मिली है आज Yes Bank में दिन भर। जैसे कि आप देख सकते हैं ये ओपन हुआ था सिक्सटीन रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे पर और हाई लगाया था सिक्सटीन रुपीज़ थर्टी पैसा और लो लगाया था फिफ्टीन रुपीज़ एटी फाइव पैसे पर। चलिए हम ये न्यूज़ क्या निकल कर आई है Yes Bank के बारे में, चलिए देख लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इन्वेस्टेक इन्वेस्टेक एक रेटिंग एजेंसी है। इन्होंने आज जो है एक बयान बताया है Yes Bank के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि Investec cut target price two rupees nineteen. आज की तारीख में जो कि नाइनटीन है, आज नाइनटीन के तारीख में जो है लगातार रेटिंग एजेंसीज कुछ ना कुछ अपना टारगेट बता रही है Yes Bank के बारे में और आपके जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स को कंफ्यूज कर दे रही है कि इसमें इन्वेस्ट करके रहना है या जो है आ, सेल करके एग्जिट कर देना है। चलिए हम जान लेते हैं कि रिटेल इन्वेस्टर क्या करना चाहिए इस स्टॉक में। पहले तो हम चार्ट पर चलते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि चार्ट में एक कंफ्यूजिंग कैंडल बनाकर क्लोज हुआ है Yes Bank. और यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं कि काफ़ी दिनों से एमएसीडी क्रॉसओवर करने के लिए जो है ट्राई कर रहा है, लेकिन क्रॉस क्रॉसओवर कर नहीं कर पा रहा है। और आरएसआई में थोड़ी सी गिरावट दिखाई दे रही है। और विलियम परसेंटेज के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे minus eighty point five five percent दिखा रहा है। यहाँ से एक जंप मुझे लगता है कि कल यानी कि मंडे के दिन देखने को मिलेगा। चलिए हम एनएसई के वेबसाइट पे देख लेते हैं कि इसमें क्वांटिटी कितनी उठाई गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसका क्लोजिंग था सिक्सटीन रुपीज़ फाइव पैसे पर और यहाँ पे क्वांटिटी उठाई ट्रेडेड है लगभग साढ़े नौ करोड़ की और डिलीवरी उठाई गई है साढ़े तीन करोड़ के करीब। और यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं कि डिलीवरेबल क्वांटिटी है thirty six point six nine percent. यहाँ पे मुझे लगता है कि यहाँ पे एक ठहराव आना चाहिए Yes Bank में। इसके बारे में क्यों कह रहा हूँ उसके बारे में भी जान लेते हैं हम। आ, जैसे कि आप देख सकते हैं कि निफ्टी में निफ्टी फिफ्टी में जो है आज लगभग एक परसेंट की गिरावट दर्ज हुई है और यहाँ पे बैंक निफ्टी में दो परसेंट की गिरावट दर्ज हुई है, लेकिन इसमें Yes Bank में ज़्यादातर तो इम्पैक्ट कुछ हुआ नहीं है।
जिसकी वजह से जो है रिटेल इन्वेस्टर्स जो इन्वेस्ट किए हैं वो पैनिक मत होइए और इसे होल्ड करके चलिए, क्योंकि ये एक मल्टी बैगर भी हो सकता है आपके लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि रिसेंटली एक न्यूज़ आई थी एआरसी के बारे में, जो फॉरेन इन्वेस्टर्स को Yes Bank एनकरेज कर रहा है Yes Bank में एनकरेज करने इन्वेस्ट करने के लिए। और और आप जैसे कि देख सकते हैं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट एफडी पर सीनियर सिटीजन्स और नॉर्मल सिटीजन्स को कंपेयर टू अदर बैंक्स ये Yes Bank में जो है अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहे हैं, ताकि इन्वेस्टर्स को एनकरेज कर सके और Yes Bank में ज़्यादा से ज़्यादा फंड आ सके। ठीक है, चलिए सपोर्ट और रेसिस्टेंस के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि पहला सपोर्ट है 15.70, सेकेंड सपोर्ट है 15.53, थर्ड सपोर्ट है 15.36 और फोर्थ सपोर्ट है 15.08। रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो फर्स्ट रेजिस्टेंस है 16.20, सेकंड रेजिस्टेंस है 16.37, थर्ड रेजिस्टेंस है 16.54 और फोर्थ रेजिस्टेंस है सिक्सटीन रुपीज़ एट टू। ठीक है, ये वीडियो आपके नॉलेज के लिए था। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। ये, आ, ये, ये वीडियो आपके नॉलेज के लिए था। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेकर ही इन्वेस्ट कीजिए। आपका समय देने के लिए धन्यवाद।